पाके उसी मुझे को मिली जाएगी जिन्दगी तेरे संग संग कट जाएगी एक पाके तेरे हमको मिल जाएगी जिन्दगी तेरे संग संग कट जाएगी मेरे ब्रम्हार्ज पूरी को दो सामले प्यारे दो सामले वो प्यतम दो सामले इस जमाने की हरसी में कोई कम नहीं एक तो मिल गया तो जहां मिल गया छूट जाए जहां तो कोई गम नहीं चाहे दुस्मन बने मेरा सारा जहां हाए सारा जहां ओ प्यतम सारा जहां साथ मेरे हुकम तो कोई कम नहीं तो मुझे मिल गये तो जहां मिल गया खुद जाए जहां तो कोई कम नहीं तो मुझे मिल गया तो मुझे मिल गया तो जहां मिल गया जहां मिल गया भगवान नगर को देखने जा रहे हैं और भगवान जब नगर को देखने चले है न तो यह दसा हो गई है कि जो जैसे ही तैसे ही उठी धावई बाल ब्रिद्ध को संगना जब लोगों को पता लगता है कि परमात्मा स्रीहरी नगर में दर्सन करने के लिए आए हैं तो जैसा है जिस हाल में हैं बागता हुआ चला रहा है मा अपनी गोद के बच्चे को लेके नहीं आ रही है उसको उसी हालत में छोड़ दे रही है बुड्डों को नहीं ला रहे हैं और धाए धाम काम सब त्याद जो गाउं के बाहर थे महराज वो भी धाए दोड़ पड़े धाम घर की बोर काम सब त्याद दाए धाम काम सब सारे के सारे लोग सब कुछ छोड़ करके राम के दर्सन के लिए भागे हुए चले आ रहे हैं और जितनी जैनकपुर की सखिया है सब यह भाव रखती है कि एक बार प्रभु मेरे हो जाए एक बार प्रभु का दर्सन हो जाए और देखते ही देखते ही रगवंस सिरोमणी ने के दिया जाओ यह बार तो मैं किसी का नाम लिखवा के आया हूँ द्वापर में जब मेरा कृष्ण उतार होगा तुम सारी ब्रज में जाकर के बालाएं बन जाना मैं तुम्हारी एक्षा को पूरा करूँ भगवान फूल तोड़ने के लिए बगीचे में जाते हैं यहां छेपक है महराज राम चरितमानस में हाथ से बिंग गहे नहीं तो भगवान के जाने पर फूल की डालियां खुद ही जुक जाती थी और उसी बगीचे में महिलाओं के बगीचे में प्रवेश कर जाते हैं महिलाओं का निवास महिलाओं का अश्नान घर अलग कुरसों का अलग हुआ करता था गलती से विचारे अंजान हैं महिलाओं के बगीचे में गुश गया है सक्योंने का महराज कहां से आये बोले मैं परदेशी हूँ मैं तो अपने गुरु जी के साथ आया हूँ बोले तो आप यहां कैसे आ गए हो यह तो महिलाओं का बगीचा है बोले जी चाहे महिलाओं का बगीचा हो या पुरुसों का मैं तो सिर्फ फूल तोड़ने आया हूँ मुझे क्या मतलब लकिन नहीं कि मिले थी राम सीता को थी सीता राम को प्यारी भगवान राम को जानकी और जानकी को राम प्रिये लगने लगे है कहते हैं कि आपको एक बार हमारी जानकी जी के जेकार करने पड़ेगी सकھیयां ऐसे कहती है उन्ती जिंदावाद मुर्दावाद का नारा लग चले आपको हमारे ग्रूप के लीडर का नाम लेना पड़ेगा जिंदावाद तो वहां एक नजर ही जानकी ने राम को देखा है और राम ने जानकी को देखा है दोनों खो गए है जानकी अपने घर गई है और सक्षियों से कहते है अरी सक्षि एक बार फिर से उस बगीचे में चलना है एक नजर में एक बार देखते ही प्यार हो गया एक नजर में ही हम उनके हो गए वो हमारे हो गए इनके लिए तो सब कुछ छूट गया और सब कुछ पावी लिया अब इनको पाया कैसे जाए तो याद दखना यहाँ आदी सक्ति जगर जन्नी भी कहा है कि जो कोई चीज तुमारे सक्ति से ना मिले तो आदी सक्ति से माग ले ना मिल जाएगा और तो रहे जो जब तुमारे परिश्वर्म की सक्ति से ना मिले तो आदी सक्ति जगर जन्नी जगरणा से माग ले जङ जन्क जी अपनी सक्कियser कहती है अरी चलो बेचेन हो गए है मन उच्चाति तो हो रहा है किसके लिए राम के दरसन के लिए नीद नहीं आती कि जहां देखता हूँ वहां तुही तुहे न तेरी सी रंगत न तेरी सी बूल एक ही नजर में देखा है राम को बेचेन हो गई है और अपनी सखियों से कहते है चलो कि चलो उसे कहां बाटिका में चलो उसे बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो चलो उसे बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में कर जहां दो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में दो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में दो नोकुमर आए चलो नोकुमर आए चलो उसे बाटिका में दो नजाकत होती है भगवान जो गए है फूल तोड़ने तो भगवान ने फूल तोड़ने के लिए हाथ नहीं बढ़ाया है डालिया खुद जुक गई है यथार्थता में जो फूल प्रभु के चरणों में समर्पित हो जाए वही स्पूल है बाकी तो मिठ्था ही मिठ्था है कहते हैं जिनको देखने के बाद बेला की नजाकत खत्म होगा बड़ा नाज था अपनी सुन्दर्ता पर इतराती थी लेकिन भगवान राम के आते ही क्या होता है ना बेला मेरा ही कुसबो चमेले में नजाकत है ना बेला मेरा ही कुसबो चमेले में नजाकत है ना बेला मेरा ही कुसबो चमेले में नजाकत है ना बेला मेरा ही कुसबो चमेले में नजाकत है गए जिस रौस पेले ने रौस का मतलब डाली होता है गए जिस रौस पेले ने सकीवे उजब सर्मादे चलो उस बाठी कावे कल जहां दो रखुमन आए चलो उस बाठी कावे कल दो रखुमन आए चलो उस बाठी मैंने भी एक पंक्ति कही थी कि जो आपको जीवन में आपके सक्ती से ना मिले उसे एक बार आदी सक्ती से मंग लेना यहां रामचरित मानस में सक्ती ने सक्ती की उपासना की है आदी सक्ती जगत जननी जगदंबा कौन है माजान की और स्वयम वो आदी आदी सक्ती की पूजा कर रही है जय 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 गिरिवर राज की सोरे जय महेस मुख चन्द चकूद जय गजबदन खडानन माता जगत जनने दामीने दूतगा आज एक सक्ती ने सक्ती की उपासना की है इसलिए मैं कहता हूँ कि कमाता लाक दन दूलत इंसान को काफी गरूर होता है न करता है आदी इस्वर को दूलत का सरूर होता है मगर करता है आदी इस्वर को वो उस पल जब उससे कुछ भी नहीं होता हर तरफ से मजबूर होता है उपमा देखिए सक्ती ने कितनी बात कहिए सेवत तो ही सुलब पल चाहिए जानकी जी कहता है आदी सक्ती तुझे पूजा करके तुझे आराद करके तेरी सरण में आके तरी साधना करके लोग सेवत तो ही सुलब पल चाहिए वर्दा यानी पुरारी प्यारी तेरी साधना करके धर्म अर्थ काम और मुक्ष चाहरों पा लेता है तुम सुर्की प्रियतमा मा गवरी हो तुम्हें मेरी विवास सुनना अभी कहती है महिया सुनो कि देवी पूजी पद कमल तुम्हारे ए देवी तुम्हारे चरण को पूजी करके सुर्ण नर्मुनि सब हो ही सुखार तुम्हें मेरा थक पूजे थिए्एं dog ए Нवे ऑ्वरी तुम्हें मेरा विझा कि उन्हें ठान करके इज lin वárirend जई कि पर दुम्हें हो ही सुनो कर दुम्हें दुम्हें जुम्हें है कर भी तुम्हें झाल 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 झाल